हेलो दोस्तों अब अभी मौसम विभाग की तरफ से मध्यवर्देश को लेकर एक अलट जारी किया गया है जी हाँ दोस्तों मध्यवर्देश के इन जिलों में बारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा कुछ जगों पर दोस्तों छिटपुड बारिश होगी तो पूरे के पूरे मध्यवर्देश के सभी जिलों में सीत लहर का प्रकॉप तापमान दोस्तों जो है लग बग 2-3 डिगरी तक आ गया है यानि कि दोस्तों पूरे के पूरे मध्यवर्देश के सभी जिलों का मौसम जानते है तो आप वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखना अगर वीडियो को पूरा जरूर देखना मध्यवर्देश के लग बग सभी जिलों मैं ठंड सारे रेकोर्ड तोड़ती जा रही है जी हाँ दोस्तों मध्यवर्देश के सीवनी जिले को छोड़ कर सबी जिलों में रात में पारा दस डिगरी के नीचे चला गया है जी हां दोस्तों तापमान 11 डिगरी सेलसे सरा और जिन 10 जिलों में दोस्तों जो रहा ना वह मौसम विबाग का कहना है कि वेस्टर डिष्टरबंस जम्मू कश्मीर और इसके आस पास पास इसके कारण जो हैं उच्छाई वाले बादल चाहे लगने हैं जी हां दोस्तों यानिकी दोस्तों है मौसम विबाग का कहना है कि काफी जदा मौसम में बदलाव दिनों मेलेगा आने वाले एक से दो दीनों में रात के थापन में एक दो डिगरी की बड़ोतरी होने की संभाव मन रहा है जिसके कारण 48 गंटों में काफी जदा बादल आयरेनी की उमीद है जिसके प्रभाव से काफी जदा थापन में बदलाव देखने मिलेगा तो वहीं दो दिन के इसमें दो बार उतार चड़ा होने की उमीद है बीते दिन दोस्तों ग्वालियर चंबल और शेडल सं संपर्क से बचे और दोस्तों एक नजर तापमान पर दाले तो रिवा में सबसे कम 4.0.0 जो है पिछले रात को रेकोर्ड किया गया है ग्वालेर में 4.3 नोगाउ में 4.5 खजूरा में 5.0 राइसें में 5.2 मंडला में 5.3 साजापूर में 5.6 और जबलपूर में 5.8 डिगरी पर सीत लहर चल रही जिसके लिए मौसम विबाग ने यलो अलड भी जारी किया गया है मौसम विबाग के पूरानों बार के मतबिद अगले 24 गंटों में शेडोल संबा के जिलो और साथ में रिवा पन्ना चातरपूर में सीत लहर चलेगी वही दोस्तों सीधी और जो है नर पर बादर आना है कि जो है सेलसिला शुरू हो गया है जिसकी वेज़े से दिन के तापन में विशे ससर नहीं होगा लेकि रात के तापन में काफी जगवा पर बढ़ोति रहने लगी है इससे ठंड में काफी ज़्यादा मामूली रहत मिलने की उमीद है आला कि प्रभाव से विधर्बं में एक प्रति चक्रवाद बनने के संकेत है इसकी वज़े से दोस्तों कई जगों पर ठंड जो है थोड़ी बढ़ेगी और कई जगों पर ठंड में थोड़ी सी कमी आएगी यानि कि मौसम और भी मस तो डाला है और दोस्तों मद्या प्रदेश की राजदा नही को मिल रही है मौसम विबा के मुताबी दोस्तों उमरिया और रिवा और साथ में नोगाओ खजुरा और दत्या राइसेन मंडला जबलपूर इन जगों पर भारी से भारी छे से भी नीचे तापान चला गया है और बता है जार है कि कई जगों पर उज्जेन में काफी जदा मौसम देखा गया है जबलपूर में उमरिया में रिवा में मुकश्मी लद्दा गिलगिन बलीस्ता और मुझफर नगर और रिवा में भारी से भारी ठंड देखी गई आपका मतर दोस्तों जो है देश के लगबक सभी राज्यों में मौसम बदल रहा है जिसमें मध्य प्र चंडर रूप दिखाना शुरू किया है पिछले 24 गंटों की दौरान मध्य परदेश में मौसम मुक्य तक सब्सक्रे काफी ज्यादा ठंडा रहा और अगले 24 गंटों की दौरान भी मौसम विभाग ने कोई जिलों में शीत लेयर के चलते एक जो है यलो अलर्ट जारी किया चला गया बौपाल में इंदौर में अधिक्तम ताफमां 23.2 वी तक आने वाले दिनों में मौसम की स्तेथी बहुत ज़्यादा बदला देनको में अगार सागल और साथ में सागर के साथ शेड हो उजयन और भौपाल संभाग के जिलों में तापमां सामने से काफी कम और बा कखाना कि नेय। तापमान काफी जजधा है थोड़ाबर सकते हैं, लेकिन मत्यप्रदेश में अग्ले चोबीस गंटों के बाद नियौनद न मत्य दापमन में भड़तरी हो सकते हैं, निय। सब्सक्ते जिले में रहे तो कॉन से जिले में रहते हैं कमेंट कर के जरूर गताना दोस्तों मैं बार बार पूछ रहाओ तो ही जिले की जो है, कमेंट्ट सबसे ज्यादा आए गी उस जिले का मौसम में बहुतांटो herdvanat, तो काफी मौसम में still में बहुत बातनEC पर है तो म मिला है तो उजयन में काफी अच्छा मौसम देखने को हैं 24eremos fact यानि लगबग 9 के करीम रेकोर्ड किया ज़ते हैं और बात करें देवास की तो देवास में रात को 9 के करीम जाता दिन में 24 के करीम जाता है और बताए जारे कि राजगर्ड मध्यपरदिश में भारी ठंड का प्रकॉप है 25 के करीब दिन में ताप मन जाते है रात में 8-9 के करीब साजापूर में भारी से भारी ठंड का प्रकॉप है और साजापूर में भी रात के समय लगबग 9 और दिन के समय लगबग 24 के करीब ता प्रदिश कोई उमीद नहीं है लेकिन आपको बाता दोस्तों मध्य प्रदिश में लग भग जो है पूरे एक सप्ता तक बारी से भारी ठंड रहेगी और इसी बीज़ दूस्ता आने वाले जो है काफी ज्यादा दिनों तक जो है भारी से भारी ठंड का प्रकॉप जो है लग नोगाउं खजूरा और फुमारे पड़ी थोड़ी बहुत यहां पर और मौसम विबा के मतलब भोपाल में भी जो है काफी जगों पर भारी ठंड का अनुमान जते जा रहे हैं और अगले दूसे तीन दिनों के दुना ने भारी से भारी ठंड देखने को मिलना लिए मध्य अगर आपको वीडियो पसंदा तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरू करना